रमसान के पूरे तीस रोजों के बाद आज इद आई है कितना मनोहर, कितना सुहावना प्रभात है व्रिक्षों पर कुछ अजीब हर्याली है खेतों में कुछ अजीब रोनक है आस्मान पर कुछ अजीब लालिमा है आज का सूर्य देखो कितना प्यारा, कितना शीतल है मानोसंसार को ईद की बधाई दे रहा है गाउं में कितनी हलचल है ईद गा जाने की तैयारिया हो रही है किसी के कुर्ते में बटन नहीं है पड़ो उसके घर सुई धागा लेने दोड़ा जा रहा है किसी के जूते कड़े हो गए है उनमें तेल डालने के लिए तेली के घर भागा जाता है जल्दी जल्दी बैलो को सानी पानी दे दे इदगा से लोटते लोटते दोपहर हो जाएगी तीन कोस का पैदल रास्ता फिर सेकडो आदमियों से मिलना, भेटना दोपहर के पहले लोटना असंबव है लड़के सबसे ज़्यादा प्रसंद है किसी ने एक रोजा रखा है वो भी दोपहर तक और किसी ने वो भी नहीं लेकिन इदगा जाने की खुशी उनके हिस्से की चीज है रोजे बड़े बुड़ों के लिए होते होंगे इनके लिए तो ईद है रोज ईद का नाम रठते थे लोग आज वो आ गई अब जल्दी पड़ी है कि लोग ईदगा क्यों नहीं चलते इन्हे ग्रस्तिकी चिंताओं से क्या प्रयोजन सिवईयों के लिए दूद और शक्कर घर में है या नहीं इनकी बला से ये तो सिवईयां खाएंगे ये क्या जाने कि अबबाजान क्यों बदहवास चोदरी कायमली के घर दोड़े जा रहे हैं इन्हे क्या खबर कि चोदरी आज आँखे बदल ले तो ये सारी ईद मुहर्म हो जाए उनकी अपनी जेबों में तो कुबेर का धन भरा हुआ है बार बार जेब से अपना खजाना निकाल कर गिनते हैं और खुश हो कर फिर वापस रख लेते हैं महमूद गिनता है एक, दो, दस, बारा उसके पास बारा पैसे है महसिन के पास एक, दो, तीन, आठ, नो, पंदरा पैसे है इन्ही अंगिनती पैसों में अंगिनती चीजे लाएंगे खिलोने, मिठाईया, बिगुल, गेंद, और न जाने क्या-क्या और सबसे ज्यादा प्रसन है हामिद वो चार-पांच साल का घरीब सूरत दुबला पतला लड़का जिसका बाप गतवर्ष हैजे की भेट हो गया और मा न जाने क्यों पीली होती होती एक दिन मर गई किसी को पता न चला क्या बिमारी है कहती भी तो कौन सुनने वाला था दिल पर जो कुछ बीथती थी वो दिल में ही सैती थी और जब ना सहा गया तो संसार से विदा हो गई अब हामिद अपनी बूढ़ी दादी अमीना की गोद में सोता है और उतना ही प्रसन है उसकी अबाजान रुपए कमाने गई हैं बहुत सी थेलिया लेकर आएंगे अमी जान अल्ला मिया के घर से उसके लिए बड़ी अच्छी अच्छी चीजे लाने गई है इसलिए हामिद प्रसन है आशा तो बड़ी चीज है और फिर बच्चों की आशा उनकी कलपना तो राई का परवत बना लेती है हामिद के पाउं में जूते नहीं है सिर पर एक पुरानी धुरानी टोपी है जिसका गोटा काला पड़ गया है फिर भी वो प्रसन है जब उसके अबबा जान थेलिया और अमी जान नियामते लेकर आएंगी तो वहे दिल के अर्मान निकाल लेगा तब देखेगा महमूद, मोसी, नूरे और सम्मी कहां से उतने पैसे निकालेंगे अभागिन अमीना अपनी कोठरी में बैठी रो रही है आज इद का दिन और उसके घर में दाना नहीं आज आविद होता तो क्या इस तरह इद आती और चली जाती इस अंदकार और निराशा में वो डूबी जा रही थी किसने बुलाया था इस निगोडी इद को इस घर में उसका क्या काम लेकिन हामिद उसे किसी के मरने जीने से क्या मतलब उसके अंदर प्रकाश है और बाहर आशा विपत्ती अपना सारा दल बल लेकर आए हामिद की आनंद भरी चित्वन उसका विधवंश कर देगी हामिद भीतर जाकर दादी से कहता है तुम डरना नहीं अम्मा मैं सबसे पहले आऊंगा बिल्कुल ना डरना अमीना का दिल कचोट रहा था गाउं के बच्चे अपने अपनी बाप के साथ जा रहे है हामिद का बाप अमीना के सिवा और कौन है उसे कैसे अकेले मेले में जाने दे उस भीरभार में बच्चा कहीं खो जाए तो क्या हो नहीं अमीना उसे यो न जाने देगी ननी सी जान तीन कूस चलेगा क्यासे पैर में छाले पड़ जाएंगे जूते भी तो नहीं है वो थोड़ी थोड़ी दूर पर उसे गोद में उठा लेगी लिकिन यहां फिर सिवईया कोन पकाएगा पैसे होते तो लोटते लोटते सब सामगरी जमा करके चटपट बना लेती यहां तो घंटो चीज़े जमा करते लगेंगे मांगे ही का तो सब भरोसा ठहरा उस दिन फहीमन के कपड़े से ले थे आठ आने पैसे मिले थे उस अठनी को इमान की तरह बचाती चली आती थी इसी इद के लिए लेकिन कल गवालन सिर पर सवार हो गई तो क्या करती हामिद के लिए कुछ नहीं है तो दो पैसे का दूद तो चाहिए ही अब तो कुल दो आने पैसे रह गए है तीन पैसे हामिद की जेब में पांच आमिणा के बढ़वे में यही तो पिसाथ है और रीद का त्योहार अल्ला ही बेड़ा पार लगाए धोबन और नाइन और महतरानी और चूड़ी हारिन सभी तो आएंगी सभी को सेवईयां चाहिए और थोड़ा किसी की आँखों को नहीं लगता किस किस से मूँ चुराएगी और मूँ क्या चुराए साल भर का त्योहार है जिन्दगी खैरियत से रहे उनकी तक्दीर भी तो उसी के साथ है बच्चे को खुदा सलामत रखे ये दिन भी कट जाएंगे गाउं से मेला चला और बच्चों के साथ हामिद भी जा रहा था कभी सब के सब दोड़ कर आगे निकल जाते फिर किसी पेड के नीचे खड़े होकर साथ वालों का इंतजार करते ये लोग क्यों इतना धीरे चल रहे हैं हामिद के पेरों में तो जैसे पर लग गए है वो कभी ठक सकता है खेर शहर का दामन आ गया सड़क के दोनों और अमीरों के बगीचे हैं पक्की चारतिवारी बनी हुई है पेडों में आम और लीचियां लगी हुई है कभी कभी कोई लड़का कंकडी उठा कर आम पर निशाना लगाता है माली अंदर से गाली देता हुआ निकलता है लड़के वहां से एक फरलांग पर हैं खूब हस रहे हैं माली को कैसे उल्लू बनाया बड़ी बड़ी इमारते आने लगी ये अदालत है ये कॉलेज है ये कलब घर है इतने बड़े कॉलेज में कितने लड़के पढ़ते होंगे सब लड़के नहीं है जी बड़े बड़े आदमी है सच उनकी बड़ी बड़ी मूचे है इतने बड़े हो गए अभी तक पढ़ने जाते हैं ना जाने कब तक पढ़ेंगे और क्या करेंगे इतना पड़कर हामित के मदरसे में तो दो तीन लड़के बड़े बड़े हैं बिल्कुल तीन कोड़ी के रोज मार खाते हैं काम से जी चुराने वाले इस जगा भी उसी तरह के लोग होंगे और क्या कलब घर में जादू होता है सुना है यहां मुर्दे की खोपड़ियां दोड़ती हैं और बड़े-बड़े तमाशे होते हैं पर किसी को अंदर नहीं जाने देते और यहां शाम को साहब लोग खेलते हैं बड़े-बड़े आदमी खेलते हैं मूचो दाड़ी वाले और मेमे खेलती हैं सच हमारी अम्मी जान का तो हाथ कापने लगे अल्ला कसम मुसिन बोला अम्मी मनो आटा पीशती हैं जरा सा बैट पकड़ लेंगी तो हाथ कापने लगेंगे सैकडो घड़े पानी रोज निकालती है अरे पांच घड़े तो मेरी भैस पीजाती है किसी मेम को एक घड़ा पानी भरना पड़े तो आखो तले अंधेर आ जाए महमोद लेकिन दोड़ती तो नहीं उचल कूद तो नहीं कर सकती मौसिन हाँ उचल कूद नहीं कर सकती लेकिन उस दिन मेरी गाएं खुल गई थी और चोदरी के खेत में जा पड़ी थी तो अम्मा इतनी तेज दोड़ी कि मैं उन्हें पकड़ ना सका सच आगे चले हलवाईयों की दुकाने शुरू हुई आज खुब सजी हुई थी इतनी मिठाईयां कौन खाता है दिखो न एक-एक दुकान पर मनो मनो होंगी सुना है रात को जिन्नात आकर खरीद ले जाते हैं अबबा कहते थे कि आदी रात को एक आदमी हर दुकान पर जाता है और जितना माल बचा होता है वो सब तुलवा लेता है और सचमुश के रुपए देता है हाँ बिल्कुल ऐसे ही रुपए हामिद को यकीन ना आया ऐसे रुपए जिन्नात को कहां से मिल जाएंगे मौसिन निका जिन्नात को रुपए की क्या कमी जिस खजाने में चाहे चले जाएं लोहे के दर्वाजे तक उन्हें नहीं रोक सकते आप हैं किस फेर में हीरे जवारात तक उनके पास रहते हैं जिससे खुश हो गए उसे टोकरों जवारात दे दिये अभी यहीं बैठे हैं पांच मिनिट में कहो कलकत्ता पहुँच जाएं हामिद ने फिर पुछा जिननात बहुत बड़े-बड़े होते होंगे मौसिन एक-एक आस्मान के बराबर होता है जी जमीन पर खड़ा हो जाए तो उसका सिर आस्मान से जा लगे मगर चाहें तो एक लोटे में गुश जाएं हामिद लोग उन्हें कैसे खुश करते होंगे कोई मुझे वो मंतर बता दे तो एक जिन को मैं भी खुश करलू मौसिन अब ये तो मैं नहीं जानता लेकिन चौदरी साहब के काबू में बहुत से जिननात है कोई चौरी हो जाए चौदरी साहब उसका पता लगा देंगे और चौर का नाम भी बता देंगे जुमराती का बचवा उस दिन खो गया था तीन दिन हैरान हुए कहीं ना मिला तब जख मार कर चौदरी के पास गए चौदरी ने तुरंद बता दिया कि मवेशी खाने में है और वहीं मिला जिन नात आकर उन्हें सारे जहान की खबरे दे जाते हैं अब उसकी समझ में आ गया कि चौदरी के पास इतना धन है वो क्यों है और क्यों उनका इतना सम्मान है आगी चले ये पुलिस लाइन है यहीं सब कॉंस्टेबल कवायत करते हैं रात को बिचारे घूम घूम कर पहरा देते हैं नहीं चोरियां हो जाएं मौसिन ने प्रतिवाद किया ये कॉनिस्टेबल पहरा देते हैं तब ही तुम बहुत जानते हो अजी हजरत यही चोरी करवाते हैं शहर के जितने चोर डाकू हैं सब इनसे मिले रहते हैं रात को ये लोग चोरो से तो कहते हैं चोरी करो और आप दूसरे मौले में जाकर जागते रहो जागते रहो पुकारते हैं जबी इन लोगों के पास इतने रुपए आते हैं मेरे मामू एक थाने में काने स्टेबल हैं बीस रुपए महिना पाते हैं, लेकिन पचास रुपए घर बेजते हैं, अल्ला का सम मैंने एक बार पूछा था कि मामू, आप इतने रुपए कहां से पाते हो। हसकर कहने लगे, बेटा अल्ला देता है, फिर आप ही बोले, हम लोग चाहें तो एक दिन में लाखों मार लाएं, हम तो इतना ही लेते हैं जिसमें अपनी बदनामी ना हो और नोकरी ना चली जाएं। हामिद ने पूछा, ये लोग चोरी करवाते हैं, तो कोई ने पकड़ता क्यों नहीं। मौसिन उसकी नादानी पर दया दिखा कर बोला, अरे पागल, इन्हें कोन पकड़ेगा, पकड़ने वाला तो ये खुद है, लेकिन अल्ला इन्हें सजा भी खूब देता है, हराम का माल हराम में ही जाता है, थोड़े दिन हुए मामू के घर में आग लग गई, सारी लेई पुझी जल गई, एक बरतन तक ना बचा, कहीं दिन पेड के नीचे सोए, अल्ला कसम पेड के नीचे, फिर न जाने कहां से एक सो कर्ज लाए, तो बरतन भांडे आए, हामित, एक सो तो पचास से ज़्यादा होते होंगे, कहां पचास, कहां एक सो, पचास एक थैली वर होता है, सो तो दो थैलियों में भी न आएं, अब बस्ति घनी होने लगी थी, इदगा जाने वालों की टोलिया नजर आने लगी, एक से एक भड की लेवस्तर पहने हुए, कोई इक्के तांगे पर सवार, कोई मोटर पर, सभी इत्र में बसे, सभी के दिलों में उमंग, ग्रामीनों का ये छोटा सा दल, अपनी विपनता से बेखबर, संतोश और धैरे में मगन चला जा रहा था, बच्चों के लिए नगर की सभी चीज़े अनोखी थी, जिस चीज की ओर ताकते, ताकते ही रह जाते, और पीछे से बार-बार हॉरन की आवाज होने पर भी ना चेथते, हामित तु मोटर की नीचे जाते जाते बचा, सहसा एदगा नजर आया, उपर इमली की घने व्रक्षों की चाया, नीचे पक्का फर्ष, जिस पर जाजम बिचा हुआ है, और रोजेदारों की पंक्तियां एक के पीछे एक, नजाने कहां तक चली गई है, पक्के जगत की नीचे तक, जहां जाजम भी नहीं है, नए आने वाले आकर, पीछे की कतारों में खड़े हो जाते हैं, आगे जगा नहीं है, यहां कोई धन और पद नहीं देखता, इसलाम की निगा में सब बराबर है, इन ग्रामिनों ने भी वुजू किया, और पिछली पंक्ति में जाकर खड़े हो गए, कितना सुन्दर संचालन है, कितनी सुन्दर विवस्था, लाखों सिर एक साथ सजदे में जुक जाते हैं, फिर सब के सब एक साथ खड़े हो जाते हैं, एक साथ जुकते हैं, और एक साथ घुटनों के बल बैट जाते हैं, कई बार यही करिया होती है, जैसे बिजली की लाखों बत्तियां एक साथ प्रदीप्त हों और एक साथ बुझ जाएं और यही क्रम चलता रहे कितना अपूर्व द्रशे था जिसकी सामोहिक क्रियाई विस्तार और अनंदता हरते को श्रधा गर्व और आत्मानंद से भर देती थी मानो भ्रात्रत्व का एक सूत्र इन समस्त आत्माओं को एक लड़ी में पिरोए हुए था नमाज खतम हो गई है लोग आपस में गले मिल रहे हैं तब मिछाई और खिलोनों की दुकानों पर धावा होता है ग्रामिनों का ये दल इस विशे में बालकों से कमुत्सा ही नहीं है ये देखो हिनोला है एक पैसा देकर चड़ जाओ कभी आस्मान पर जाते हुए मालुम होंगे और कभी जमीन पर गिरते हुए ये चर्की है लकडी के हाथी घोडे उट छड़ों से लटके हुए है एक पैसा देकर बैठ चाओ और पचीस चक्करों का मजालो महमोद और मौसिन और नूरे और सम्मी इन घोडों और उटों पर बैठते हैं हां में दूर खड़ा है तीन ही पैसे तो हैं उसके पास अपने कोश का तिहाई जरसा चक्कर खाने के लिए नहीं दे सकता सब चर्खियों से उतरते हैं अब खिलोने लेंगे इधर दुकानों की कतार लगी हुई हैं तरहां तरहां के खिलोने हैं सीपाही और गुजरिया राजा और वकील भिष्टी और धोबिन और साधू वाह कितने सु से बोल ही पड़ेंगे महमुद सिपाही लेता है खाकी वर्दी और लाल पगड़ी वाला कांधी पर बंदूग रखे हुए मालूम होता है अभी कवायत किये चला रहा है मौसिन को भिष्टी पसंद आया कमर जुकी है उपर मशक रखे हुए है मशक का मूँ एक हाथ से नूरे को वकील से प्रेम है कैसी विद्वता है उसके मुख पर काला जोगा नीचे सफेद अचकन अचकन के सामने की जेब में घड़ी सुनहरी जंजीर एक हाथ में कानून का पोथा लिये हुए मालूम होता है अभी किसी अदालक से जिरह या बहस किये चले आ रहे हैं ये स तो चूर-चूर हो जाए जरा पानी पड़े तो सारा रंग धुल जाए ऐसे खिलोने लेकर वो क्या करेगा किस काम के महसिन मेरा भिष्टी रोज पानी दे जाएगा सान सवेरे महमूद और मेरा सिपाही घर का पहरा देगा और कोई चोर आएगा तो फोरन बंदूग से फा बिन रोज कपड़े धोएगी हामिद खिलोनों की निंदा करता है मिटी ही के तो हैं गिरें तो चकना चूर हो जाएं लेकिन लल्चाई हुई आखों से खिलोनों को देख रहा है और चाहता है कि काश जरा देर के लिए उन्हें हात में ले सकता उसके हात अनायास ही लपकते हैं लेकिन लड़के इतने त्यागी नहीं होते विशेश कर तब जब अभी नया शोंक है हामिद लल्चाता रह जाता है खिलोनों के बाद मिठाईया आती है किसी ने रेवढ़ी आली हैं किसी ने गुलाब जामुन किसी ने सोहन हलवा मज़े से खा रहे है हामिद उनकी बे प्रादरी से प्रथक है अब हागे के पास तीन ही तो पैसे हैं क्यों नहीं कुछ लेकर खाता ललचाई आँखों से सब की ओर देखता है मोसिन कहता है हामिद रेवडी ले जा कितनी खुशबुदार है हामिद को संदे हुआ कि ये केवल क्रूर विनोध है मोसिन इतना उदार नहीं है लेकिन ये जानकर भी वो उसके पास चला जाता है मोसिन दोने से एक रेवडी निकाल कर हामिद की ओर बढ़ाता है हामिद हाथ पहलाता है और मोसिन रेवडी अपने मुँ में रख लेता है महमूद, नूरे और समी खोब तालिया बजा बजा कर हसते हैं हामिद खि लखे रहो क्या मेरे पास पैसे नहीं है? समी तीन ये तो पैसे हैं, तीन पैसे में क्या-क्या लोगी? महमोद हमसे गुलाब जामुन ले जाओ आमिद, मौसिन तो बदमाश है हामिद मिठाई कोन बड़ी निमत है, किताब में इसकी कितनी बुराईयां लिखी है मौजिन लेकिन दिल में तो कह रहे होंगे कि मिले तो खा जाओ अपने पैसे क्यों नहीं निकालते हो महमूद हम समझते हैं इसकी चला की जब हमारे सारे पैसे खर्च हो जाएंगे तो हमें लल्चा लल्चा कर खाएगा मिठाईयों के बाद कुछ दुकाने लोहे की चीजों की आई कुछ गिलट और कुछ नकली कहनों की लड़कों के लिए यहां कोई आकर्शन ना था वो सब आगे बढ़ जाते है हामिद लोहे की एक दुकान पर रुख जाता है कहीं चीम्टे रखे हुए हैं उसे खयाल आया दादी के पास चीम्टा नहीं है तवे से रोटियां उतारती हैं तो हाथ जल जाता है अगर वैं चीम्टा ले जाकर दादी को दे दे तो वो कितनी प्रसन हो जाएंगी फिर उनकी उंगलियां कभी न जलेंगी और घर में एक काम की चीज हो जाएगी खिलोनों से क्या फायता व्यर्थ में पैसे खराब होते हैं जरा देर ही तो खुशी होती है फिर तो खिलोनों को कोई आँख उठा कर नहीं देखता या तो घर पहुँचते पहुचते तूट फूट कर बराबर हो जाएंगे या छोटे बच्चे जो मेले में नहीं आए हैं जिद करके ले लेंगे और तोर डालेंगे चिम्टा कितनी काम की चीज है रोटिया तवे से उतार लो चूले में सेक लो कोई आग मांगने आए तो चट पट चूले से आग निकाल कर उसे दे दो अम्मा विचारी को कहां फुरसत है कि बाजार आएं और इतने पैसे ही कहां बचते हैं रोज हाद जला लेती है हामिद के साथ ही आगे बढ़ गए सबील पर सब के सब शर्बत पी रहे है देखो सब कितने लालची हैं इतनी मिठाईयां ली मुझे किसी ने एक भी न दी उस पर कहते हैं कि मेरे साथ खेलो मेरा ये काम कर दो अब अगर किसी ने भी कोई काम करने को कहा तो पूछूंगा खाएं मिठाईयां आप मूँ सड़ेगा फोड़े फुनसियां निकलेंगी आप ही जबान चटोरी हो जाएगी तब घर के पैसे चुराएंगे और मार खाएंगे किताब में जूठी बाते थोड़े ही लिखी है मेरी जबान क्यों खराब होगी अम्मा चिम्टा देखते ही दोड़कर मेरे हाथ से ले लेंगी और कहेंगी मेरा बच्चा अम्मा के लिए चिम्टा लाया है हजारो दुआएं देंगी फिर पड़ोस की ओरतों को दिखाएंगी सारे गाओं में चर्चा होने लगेगी हामिद चिम्टा लाया है कितना अच्छा लड़का है इन लोगों के खिलोनों पर कौन दुआएं देगा बड़ों की दुआएं सीधे अल्ला के दरबार में पहुँचती हैं और तुरंट सुनी जाती हैं मेरे पास पैसे नहीं है तभी तो मुहसिन और महमूद यों मिज़ाज दिखाते हैं मैं भी इन से मिज़ाज दिखाऊंगा खेलें खिलोने और खाएं मिठाईया मैं नहीं खेलता खिलोने किसी का मिज़ाज क्यों सहूँ मैं गरीब सही किसी से कुछ मागने तो नहीं जाता आखिर अब्बा जान कभी न कभी तो आएंगे अम्मा भी आएंगी ही फिर इन लोगों से पूछूंगा कितने खिलोने लोगे एक-एक को टोकरियों खिलोने दूँ और दिखा दूँ कि दोस्तों के साथ इस तरह सुलूग किया जाता है ये नहीं कि एक पैसे की रेवडियां ली और चिढ़ा चिढ़ा कर खाने लगे सब कि सब खूब हसेंगे कि हामिद ने चिम्टा लिया है हसी मेरी बला से उसने दुकानदार से पूछा कि चिम्टा कितने का है दुकानदार ने उसकी और देखा और कोई आदमी साथ ना देख कर कहा ये तुम्हारे काम की चीज नहीं है जी विकाओ है विकाओ क्यों नहीं है और यहां क्यों लाद लाए है तो बताते क्यों नहीं कितने पैसे का है छे पैसे लगेंगे हामिद का दिल बैठ गया ठीक ठीक पांच पैसे लगेंगे लेना हो तो लो नहीं तो चलते बनो हामिद ने कलेजा मजबूत करके कहा तीन पैसे लोगे और यह कहता हुआ वह आगे बढ़ गया कि दुकानदार की घुड़किया न सुने लेकिन दुकानदार ने घुड़किया नहीं दी बुला कर चिम्टा दे दिया हामिद ने उसे इस तरह कंदे पर रखा मानो बंदूख है और शान से अकड़ता हुआ संगियों के पास आया जरा सुने सब के सब क्या-क्या आलोचिनाय करते हैं मौसिन ने हसकर कहा ये चिम्टा क्यों लाया पगले इससे क्या करेगा हामिद ने चिम्टे को जमीन पर पटक कर कहा जरा अपना भिष्टी जमीन पर गिरा दो सारी पसलिया चूर-चूर हो जाएं बच्चे की महमूद बोला तो ये चिम्टा कोई खिलोना है हामिद खिलोना क्यों नहीं अभी कंदे पर रखा तो बंदूख हो गई हाथ में लिया फकीरों का चिम्टा हो गया चाहूं तो इससे मजीरे का काम ले सकता हूं एक चिम्टा जमा दूँ तो तुम लोगों के सारे खिलोनों की जान निकल जाए तुम्हारे खिलोने कितना ही जोड लगाएं वो मेरे चिम्टे का बाल बिबाका नहीं कर सकते मेरा बहादुर शेर है चिम्टा समी ने खंजरी ली थी प्रभावित होकर बोला मेरी खंजरी से बदलोगे दो आने की है हामिद ने खंजरी की ओर उपेक्षा से देखा मेरा चिम्टा चाहे तो तुमारी खंजरी का पेट फार डाले बस एक चमड़े की जिल्ली लगा दी डब डब बोलने लगी जरा सा पानी लग जाए तो खतम हो जाए मेरा पहादुर चिम्टा आग में, पानी में, तुफान में बराबर डटा खड़ा रहेगा चिम्टे ने सभी को मोहित कर लिया लेकिन अब पैसे किसके पास धरे हैं फिर मेले से दूर भी निकलाए हैं नो कब के बच गए धूप तेज हो रही है घर पहुँचने की जल्दी हो रही थी बाप से जिद भी करें तो चिम्टा नहीं मिल सकता हामिद है बड़ा चालाक इसी लिए बदमाश ने अपने पैसे बचा रखे थे अब बालकों के दो दल हो गए हैं मोहसिन, महमोद, सम्मी और नूरे एक तरफ हैं हामिद अकेला दूसरी तरफ शास्त्रार्थ हो रहा है सम्मी तो विधर्मी हो गया दूसरे पक्ष से जा मिला लेकिन मोहसिन, महमोद और नूरे भी हामिद से एक-एक दो-दो साल बड़े होने पर भी हामिद के आगातों से आतंकित हो उठे हैं उसके पास न्याय का बल है और नीती की शक्ती एक और मिट्टी है, दूसरी और लोहा जो इस वक्त अपने को फोलाद कह रहा है वह अजे है, खातक है अगर कोई शेर आ जाए तो मिया भिष्टी के छक्के छूड़ जाए मिया सिपाही मिट्टी की बंदूग छोड़ कर भागे वकील साहब की नानी मर जाए चोगे में मूँ छिपा कर जमीन पर लेट जाए मगर यह चिम्टा, यह बहादुर, यह रुस्तमे हिंद ललकार कर शेर की गर्दन पर सवार हो जाएगा और उसकी आँखे निकाल लेगा मौसिन ने एडी चोटी का जोड लगा कर कहा अच्छा पानी तो नहीं भर सकता हामिद ने चिम्टे को सीधा खड़ा करके कहा भिष्टी को एक डाट बताएगा तो दोड़ा हुआ पानी लाकर उसके द्वार पर छिड़कने लगेगा मौसिन परास्थ हो गया पर महमूद ने कुमक पहुचाई अगर बच्चा पकड़ा जाए तो अदालत में बंदे बंदे फिरेंगे तब वकील सहब के ही पैरों पड़ेंगे हामिद इस प्रबल तर्क का जवाब न दे सका उसने पूछा हमी पकड़ने को न आएगा नूरे ने अकड़ कर कहा ये सिपाही बंदोक वाला हामिद ने मोच यड़ा कर कहा यह बेचारे हमारे बहादुर रुस्ता में हिंद को पकड़ेंगे अच्छा लाओ अभी ज़रा कुष्टी हो जाए इसकी सूरत देखकर दूर से भागेंगे पकड़ेंगे क्या बेचारे मोच इनको एक नई चोट सूच गई तुम्हारे चिम्टे का मूर रोज आग में जलेगा उसने समझा था कि हामिद लाजवाब हो जाएगा लेकिन ये बात ना हुई हामिद ने तुरंत जवाब दिया आग में बहादुर ही कूदते हैं जनाब तुम्हारे ये वकील, सिपाही और भिष्टी लोंडियों की तरह घर में गुज जाएंगे आग में गूदना वो काम है जो रुस्ता में हिंद ही कर सकता है समझे महमूद ने एक जोड लगाया वकील साब कुर्सी मेज पर बैठींगे तुम्हारा चिम्टा तो बावर्ची खाने में जमीन पर पड़ा रहेगा इस तर्ग ने सम्मी और नूरे को भी सजीव कर दिया कितनी ठिकाने की बात कही है पठे ने चिम्टा बावर्ची खाने में पड़े रहनी की सिवा और क्या कर सकता है हामिद को कोई फड़कता हुआ जवाब न सूझा तो उसने धांधली जुरू की मेरा चिम्टा बावर्ची खाने में नहीं रहेगा वकील सहाब कुर्शी पर बैठेंगे तो जाकर उन्हें जमीन पर पटक देगा और उनका कानून उनके पेट में डाल देगा बात कुछ बनी नहीं खासी गाली गलोच थी कानोन को पेट में डालने वाली बात च्छा गई ऐसी च्छा गई कि तीनों सूरमा मो ताकते रह गई मानो कोई धेलचा कनकोवा, किसी गंडे वाले कनकोवे को काट गया हो कानोन मो से बाहर निकलने वाली चीज थी उसको पेट के अंदर डाल दिया जाए तो बेतु किसी बात होनी पर भी कुछ नयापन रखती है हामिद ने मैदान मार लिया उसका चिम्टा रुस्ता में हिंद है अब इसमें महसिन, महमूद, नूरे, सीमी किसी को भी आपती नहीं हो सकती विजेता को हराने वालों से जो चमतकार मिलना सभाविक है वे हामिद को भी मिला और उने तीन तीन चार चार आने पैसे खर्च किये पर कोई काम की चीज ना ले सके हामिद ने तीन पैसे में रंग जमा लिया सची तो है खिलोनों का क्या भरोसा टूर फूर जाएंगे हामिद का चिम्टा बना रहेगा बरसों तक संदी की शर्थ तै होने लगी मौसिन ने कहा ज़रा अपना चिम्टा दो हम भी देखे तुम हमारा फिष्टी लेकर देख लो महमूद और नूरे ने भी अपने अपने खिलोने पेश किये हमिद को इन शर्थों के मानने में कोई आपती न थी चिम्टा बारी-बारी से सब के हाथ में गया और उनके खिलोने बारी-बारी से हमिद के हाथ में आए कितनी खुबसूरत खिलोने है हमिद ने हारने वाले के आशु पोछे मैं तुम्हें चिडा रहा था सच ये लोहे का चिम्टा भला इन खिलोनों की क्या बराबरी करेगा मालूम होता है अब बोले अब बोले लेकिन मौसिन की पार्टी को इस दिलासे से संतोश नहीं होता चिम्टे का सिक्का खुब बैठ गया है चिपका हुआ टिकट अब पानी से नहीं चूट रहा है मौसिन लेकिन इन खिलोनों के लिए कोई हमें दुआ दो न देगा महमूद दुआ को लिए फिरते हो उल्टे मार ना पड़े अम्मा जरूर कहेंगी की मेले में मिट्टी के खिलोने मिले तुमें हमिद को सुकार करना पड़ा कि खिलोनों को देखकर किसी की भी मा इतनी खुश न होंगी जितनी दादी चिम्टे को देखकर होंगी तीन पैसों ही में तो उसे सब कुछ करना था और उन पैसों के इस उपयोग पर पच्चतावे की बिलकुल जरूरत न थी फिर अब तो चिम्टा रुस्त में हिंद है और सभी खिलोनों का बादशा रास्ते में महमूद को भूख लगी उसके बाप ने केले खाने को दिये महमूद ने केवल हामिद को साजी बनाया उसके अन्यमित्र मूह ताकते रह गए यह उस चिम्टे का ही प्रसाद था ग्यारा बजे सारे गाउं में हलचल मच गई मेले वाले आ गई मौसिन की छूटी बहन ने दोड़कर भिष्टी उसके हाथ से छीन लिया और मारे खुशी के जो उचली तो मिया भिष्टी नीचे आगिरे और सुरलोक सिधारे इस पर भाई बहन में खूब मार पीठ हुई दोनों खूब रोई उनकी अम्मा ये शोर सुनकर बिगड़ी और दोनों को उपर से दो-दो चाटे और लगाए मिया नूरे के वकील का अंत उसके परतिष्ठा नुकूल इससे ज्यादा गौरव में हुआ वकील जमीन पर या ताक पर तो नहीं बैठ सकता उसकी मर्यादा का विचार तो करना ही होगा दिवार में दो खूटिया गाड़ी गई उन पर लकडी का एक पट्रा रखा गया पट्रे पर कागस का कालीन बनाया गया वकील साहब राजा भोज की भाती सिंगासन पर विराजे नूरे ने उन्हें पंखा चलना शुरू किया अदालतों में खस की टंटियां और बिजली के पंखे रहते हैं क्या यहां मामूली पंखा भी नहो कानून की गर्मी दिमाग पर चड़ जाएगी की नहीं बास का पंखा आया और नूरे हवा करने लगे मालूम नहीं पंखे की हवा से या पंखे की चोट से वकील साहब स्वर्ग लोग से मृत्यो लोग में आ रहे और उनका माटी का चोला माटी में मिल गया फिर बड़े जोर शोर से मातम हुआ और वकेल साहब की अस्थी घूर पर डाल दी गई अब रहा महमूद का सिपाही उसे चटपट गाउं का पहरा देने का चार्ज मिल गया लेकिन पुलिस का सिपाही कुछ साधरन विक्ती तो था नहीं जो अपने पाउं चले वह पालकी पर चलेगा एक टोकरी आई उसमें कुछ लाल रंग के फटे पुराने चिथडे बिछाए गए जिनमें सिपाही साहब आराम से लेटे नूरे ने ये टोकरी उठाई और अपने द्वार का चकर लगाने लगे उनके दोनों छोटे भाई सिपाही की तरफ से छोने वाले जागते लहो पुकारते चलते है मगर रात तो अंधेरी ही होनी चाहिए महमूद को ठोकर लग जाती है टोकरी उसके हाथ से छोट कर गिर पड़ती है और मिया सिपाही अपनी बंदूग लिए जमीन पर आ जाते है और उनकी एक टांग में विकार आ जाता है महमूद को आज ग्याद हुआ कि वह अच्छा डोक्टर है उसको ऐसा मरहम मिल गया है जिससे वह तूटी टांग को आनन फानन जोड सकते है केवल गूलर का दूद चाहिए गूलर का दूद आता है टांग जोड दी जाती है लेकिन सिपाही को जो ही खड़ा किया जाता है टांग फिर से जवाब दे जाती है शल्ले करिया असफल हुई तब उसकी दूसरी टांग भी तोड दी जाती है अब कम से कम एक जगे आराम से बैठ तो सकता है एक टांग से तो न चल सकता था न बैठ सकता था अब वह सिपाही सन्याजी हो गया है अपनी जगे पर बैठा बैठा पहरा देता है कभी-कभी देवता भी बन जाता है उसके सीर का जालरदार साफा खुरच दिया गया है अब उसका जितना रुपांतर चाहो कर सकते हो कभी-कभी तो उससे बाठ का काम भी लिया जाता है अब मिया हामिद का हाल सुनिए अमीना उसकी आवाज सुनते ही दोड़ी और उसे गोद में उठा कर प्यार करने लगी सहसा उसके हाथ में चिम्टा देखकर वह चोंकी ये चिम्टा कहां था? मैंने मौल लिया है कैं पैसे में? तीन पैसे में अमीना ने च्छाती बीठ ली ये कैसा बेसमझ लड़का है? कि दो पहर हुआ, कुछ खाया, ना पिया, लाया क्या? ये चिम्टा? सारे मेले में तुझे और कोई चीज ना मिली जो ये लोहे का चिम्टा उठा लाया हामिद ने अपराद बोद से कहा तुम्हारी उंगलियां तब इसे जल जाती थी इसलिए मैंने इसे ले लिया बुढिया का सारा क्रोध तुरंत स्नेह में बदल गया और स्नेह भी वो नहीं जो प्रगल्ब होता है और अपनी सारी कसक शब्दों में बिखेर देता है ये मूख स्नेह था, खूब ठोस, रस और स्वाद से भरा हुआ बच्चे में कितना त्याग, कितना सदभाव और कितना विवेग है दूसरों को खिलोने लेते और मिठाई खाते देख इसका मन कितना ललचाया होगा इतना जब्द इससे कैसे हुआ होगा वहाँ भी इसे अपनी बुढिया तादी की याद बनी रही अमीना का मन गदगद हो गया और अब एक बड़ी विचित्र बात हुई हामित के इस चिम्टे से भी विचित्र बच्चे हामित ने बुढे हामित का पाट खेला था बुढिया अमीना बाली का अमीना बन गई वह रोने लगी दामन फ्यलाकर हामिद को दुआय देती जाती थी और आसू की बड़ी बड़ी बुंदे गिराती जाती थी हामिद इसका रहस से क्या समझता